नमस्कार, Chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। आपने थंबनेल देखा होगा, देखकर खुशी हुई होगी और खुश होना लाजमी है। वह इसलिए कि अगर तीन महीने में दो लाख रोजगार का सृजन होता है तो यह किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा संकेत है या शुभ संकेत है। अब ये जो मैं बात कर रहा हूं दो लाख रोजगार की, तो ये संबंधित है एक सर्वे से जिसे हाल ही में जारी किया गया, जिसके अनुसार वर्तमान वित्तीय वर्ष यानी कि 2021-22 की दूसरी तिमाही मतलब जुलाई से सितंबर महीने में नौ सेक्टर में इसी वित्तीय वर्ष की पहली तिमाही यानी कि अप्रैल से जून की तुलना में दो लाख ज्यादा रोजगार का सृजन हुआ। इतना ही नहीं, इस वित्तीय वर्ष की दूसरी तिमाही में कुल श्रम में महिला हिस्सेदारी में भी बढ़ोतरी हुई है। वह इसलिए क्योंकि पहली तिमाही में जहां कुल श्रम में महिलाओं की हिस्सेदारी उनतीस दशमलव तीन फीसदी थी, वह बढ़कर दूसरी तिमाही में बत्तीस दशमलव एक फीसदी रही। अब सवाल यह उठता है कि मैं किस सर्वे की बात कर रहा हूं, तो रोजगार से संबंधित ये आंकड़े हैं Quarterly Employment Survey से, यानी कि QES से। अब आपके मन में एक सवाल यह उठ रहा होगा कि Quarterly Employment Survey आखिर है क्या? क्या यह पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे है? नहीं, QES और PLFS दोनों अलग हैं और ये दोनों कितने अलग हैं इसकी चर्चा मैं बाद में करूंगा। फिलहाल इसी सर्वे के आंकड़ों की बात करते हैं। अगर इस सर्वे के तथ्यों को थोड़ा और विस्तार से देखें तो हम पाते हैं कि जुलाई से सितंबर 2021 में नौ सेक्टर में 31 मिलियन लोग कार्यरत थे, जो अप्रैल से जून 2021 के 29 मिलियन कार्यरत लोगों की तुलना में 2 लाख ज्यादा है। जुलाई से सितंबर 2021 में नौ क्षेत्रों में से जिसमें सबसे ज्यादा रोजगार मिला है उनमें विनिर्माण का योगदान सर्वाधिक है, क्योंकि विनिर्माण का योगदान कुल रोजगार में लगभग इकतालीस फीसदी रहा। हाँ, उसके बाद शिक्षा का योगदान है जो बाईस फीसदी है। वहीं अगर हम आगे और आंकड़ों की बात करें तो मौजूदा वित्तीय वर्ष की दूसरी तिमाही यानी कि जुलाई से सितंबर महीने में कुल रोजगार में सत्तासी प्रतिशत हिस्सेदारी नियमित रोजगार की रही है और महिलाओं की श्रम बल भागीदारी में वृद्धि एक अच्छा संकेत है। वह इसलिए क्योंकि महिलाओं की श्रम बल भागीदारी में वृद्धि से देश की जीडीपी को अधिक तेज रफ्तार मिलती है। अब हम यह देखते हैं कि रोजगार में शामिल जो व्यक्ति हैं उनमें शिक्षा का स्तर क्या है, यानी कि उन्होंने कहां तक शिक्षा प्राप्त की हुई है। तो Quarterly Employment Survey के अनुसार सैंतीस प्रतिशत श्रमिक स्नातक या उससे ऊपर की शिक्षा प्राप्त किए हुए हैं, मतलब ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट हैं। फिर लगभग इकतीस प्रतिशत श्रमिक अंडर ग्रेजुएट हैं और अट्ठाईस दशमलव चार फीसदी श्रमिक मैट्रिक या उससे नीचे तक की शिक्षा प्राप्त किए हुए हैं। अब सवाल यहां पर यह है कि आखिर क्या कारण है कि मौजूदा वित्तीय वर्ष की दूसरी अवधि में पहली अवधि की तुलना में दो लाख अतिरिक्त रोजगार का सृजन हुआ है। उसका सीधा और स्पष्ट कारण है कोरोना की दूसरी लहर के बाद पाबंदियों में दी जाने वाली ढील और सामान्य होते आर्थिक क्रियाकलाप। अब बात करते हैं Quarterly Employment Survey की। तो इसे श्रम बल द्वारा जारी किया जाता है, जो All India Quarterly Establishment Based Employment Survey का हिस्सा है। All India Quarterly Establishment Based Employment Survey के दो हिस्से हैं, पहला Quarterly Employment Survey और दूसरा एरिया फ्रेम Establishment Survey. अगर हम बात करें Quarterly Employment Survey की, तो इसमें दस या अधिक श्रमिकों को रोजगार देने वाले प्रतिष्ठानों को शामिल किया जाता है, मतलब इसमें संगठित क्षेत्र को शामिल करते हैं। वहीं दूसरी तरफ एरिया फ्रेम Establishment Survey, इसमें दस से कम श्रमिकों को रोजगार देने वाले प्रतिष्ठानों को शामिल किया जाता है, मतलब असंगठित क्षेत्र को शामिल करते हैं। वहीं Quarterly Employment Survey के अंतर्गत शामिल जो नौ क्षेत्र हैं वे हैं विनिर्माण, निर्माण, व्यापार, परिवहन, शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास व रेस्तरां, आईटी एंड बीपीओ और वित्तीय सेवाएं। अब वो सवाल जिसकी मैंने शुरुआत में ही चर्चा की थी, वह यह कि Quarterly Employment Survey और पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे में मुख्य अंतर क्या है। तो मुख्य अंतर यह है, Quarterly Employment Survey श्रम बाजार में श्रमिक मांग के पक्ष को प्रस्तुत करता है, जबकि पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे श्रम बाजार में श्रमिक आपूर्ति के पक्ष को प्रस्तुत करता है और पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे को Ministry of Statistics and Programme Implementation के अंतर्गत नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा जारी किया जाता है। अब इस सुखद समाचार के बाद भी क्या कोई चिंता वाली बात है? तो चिंता वाली बात है, और वह बात है ओमिक्रॉन वेरिएंट का फैलना, जिसके प्रभाव स्पष्ट रूप से दिख रहे हैं। और ओमिक्रॉन वेरिएंट का प्रभाव ज्यादा ना फैले, इसके द्वारा विभिन्न राज्य सरकारों के द्वारा विभिन्न प्रकार की पाबंदियां लगाई जा रही हैं। यही कारण है कि आर्थिक वृद्धि दर अनुमान को साढ़े नौ फीसदी से घटाकर नौ दशमलव दो फीसदी कर दिया गया है। इन सब का प्रभाव रोजगार सृजन पर पड़ सकता है। चलो, तो ये कि कितना रोजगार पर इसका प्रभाव पड़ेगा ये स्पष्ट होगा जब अगली बार Quarterly Employment Survey सामने आएगा। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने हाल ही में जारी Quarterly Employment Survey से संबंधित आंकड़ों पर एक संक्षिप्त चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.